हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Russia और Ukraine वॉर को लगभग ढाई साल होने वाले हैं और इन बीते ढाई सालों में Russia ने पहली बार ये माना कि वो Nuclear Drill कंडक्ट किए और पॉसिबली आगे भी करेंगे। इसी के साथ Russia ने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सिग्नल भेजने का प्रयास किया यूरोपियन कंट्रीज, कनाडा और यूएस को, क्योंकि जिस तरीके से Ukraine को सपोर्ट किया जा रहा है यूरोपियन कंट्रीज के द्वारा, कहीं ना कहीं अगर आप इस चीज को Russia के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इनका ये ड्रिल काफी सिग्निफिकेंट हो जाता है। हालांकि इन सबसे ग्लोबल टेंशन भी बढ़ने के चांसेस काफी हो जाते हैं और वो सारे देश मोर और लेस इस वॉर का हिस्सा बन जाएंगे जो इस वॉर में अब तक न्यूट्रल हैं। क्या है ये पूरा मामला, इसको हम विस्तार से जानेंगे, मगर आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। क्योंकि हम जियोपॉलिटिकल न्यूज पढ़ रहे हैं इसलिए हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि हम अपने आप को न्यूट्रल रखें, तभी जाके हमें चीजें और अच्छे से समझ में आएंगी। सिपरी के वेबसाइट के हिसाब से लगभग बारह हजार से भी अधिक न्यूक्लियर वॉरहेड है, जिसको कि अगर परसेंटेज में समझना चाहें तो कुछ अठासी परसेंट जो न्यूक्लियर वॉरहेड है वो Russia और यूएसए के पास है। तो हम कह सकते हैं बहुत हद तक जो ग्लोबल टेंशन बढ़ता है उसके पीछे Russia और यूएस का एक बहुत बड़ा रोल है। उसके बाद अगर आप किसी भी कारण से आपके देश का रिलेशन यूएसए के साथ अच्छा नहीं है तो आपको ग्लोबली इस तरीके से दिखाया जाएगा जैसे कि आपका देश बेहद बेकार है और साथ में आपके देश में कोई डेमोक्रेटिक वैल्यूज नहीं है, और उसके साथ अलग-अलग टाइप के आपके देश के ऊपर एलिगेशंस लगाए जाएंगे। वहीं ठीक इसका विपरीत अगर आप यूएस के साथ रहते हैं तो आपकी जो कमियां होती है वो ऑटोमेटिकली धुल जाती है। अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़े और Russia Ukraine वॉर को अगर हम अच्छे से समझे तो हमें समझ में आता है कि Russia और Ukraine के वॉर को रोका जा सकता था अगर Ukraine चाहता तो। इस वॉर में Ukraine को इतना ज्यादा डैमेज हो चुका है कि इस वॉर डैमेज से निकलते निकलते कम से कम उसे चालीस साल का वक्त लगेगा। इसी बीच चांसेस ये भी काफी हाई हैं कि अगर किसी भी तरीके से यूरोपियन कंट्रीज में लीडरशिप चेंज होता है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं पॉलिसी में चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो जिस हिसाब से Ukraine को आज वेपन के द्वारा सपोर्ट मिल रहा, पॉसिबिलिटी काफी हाई हो जाता है कि अगर लीडरशिप चेंज होगा तो उस हिसाब से सपोर्ट नहीं मिलेगा Ukraine को जिस हिसाब से आज मिल रहा। तो यहां से भी एक चीज हम कंक्लूड कर सकते हैं कि कभी भी अगर किसी भी देश के साथ एक टेंशन सा एटमॉस्फेयर बने तो कोशिश किया जाए कि उस टेंशन के एटमॉस्फेयर को डिफ्यूज करने के लिए डायरेक्ट कॉन्वर्सेशन किया जाए, ना कि किसी थर्ड पार्टी को इंक्लूड किया जाए। जैसा कि हम सभी को पता है कि हर एक्शन के पीछे कोई ना कोई वजह होता है। अगर हमें ये लगता है कि Russia का Nuclear Drill करना या पॉसिबली आगे करवाना एक एग्रेसिव बिहेवियर है, तो मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं कि पिछले महीना ही यूएस ने पचानवे बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एड सैंक्शन किया, जो कि लगभग इकसठ बिलियन से भी अधिक मिलेगा Ukraine को, या, या इनफैक्ट मिल गया होगा अब तक, और उसके बाद मिलने वाला था इसराइल और ताइवान को। तो यहाँ पे एक चीज आप देख के समझ सकते हैं कि अगर आपका देश का संबंध यूएसए के साथ अच्छा हो तो आपके गलत काम भी सही हो जाते हैं, और यूएसए के जितने राइवल कंट्रीज हैं या कोई भी ऐसा देश है जिसका संबंध यूएसए के साथ अच्छा नहीं है तो ग्लोबली उसको इस तरीके से दिखाया जाता है जैसे कि पूरे दुनिया भर का जो खराबी है वो इनके ओपोनेंट में ही है और इनके द्वारा सारा जो किया हुआ काम होता है वो बेहद जस्टिफाइड होता है। 6 मई को व्लादिमीर पुतिन ने ऑफिशियली ये कहा कि Russia tactical nuclear वेपन का मिलिट्री एक्सरसाइज करेगा Ukraine के बॉर्डर के आसपास। इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि इस टाइप के जो एक्सरसाइजेज होते हैं उससे ग्लोबल टेंशन बढ़ता है, लेकिन सिर्फ अगर हम Russia को ब्लेम करें तो कहीं ना कहीं हम गलत रहेंगे। और उसके बाद अगर आप थोड़ा सा Russia Ukraine वॉर को और पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जो भी देश Ukraine को आज वेपन दे के सपोर्ट कर रहे हैं, उनके देश में जो वेपन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं उन लोगों ने इतने इतने साल में जितने भी जो नए नए वेपन्स बनाए हैं उस वेपन को Ukraine को भेजा जा रहा ताकि एक रियल टाइम सिचुएशन में उस वेपन को एनालाइज किया जा सके, उसके एफिशिएंसी को और उसमें क्या कमियां हैं उसको देखा जाए। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि जो वेपन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है यानी डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है, उनको इस वॉर से काफी बेनिफिट हो रहा अपने वेपन को एनालाइज करने में। अब नॉर्मली किसी भी एक्सरसाइज का उपदेश क्या होता है, वो यही होता है कि एक real time war like situation को क्रिएट किया जाए और देखा जाए कि किस तरीके से फोर्सेस का मूवमेंट होता है, किस तरीके से वॉर का प्रिपरेशन होता है और कितना इफेक्टिव तरीके से मिसाइल्स को फायर किया जा सके। और साथ में इनडायरेक्टली ये भी बताया जा सके वेस्टर्न कंट्रीज को या वैसे देश को जिनका जिनके संबंध Russia के साथ अच्छे नहीं है कि अगर आप अधिक सपोर्ट करेंगे Ukraine को तो पॉसिबिलिटी Russia के पास है कि वो न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल कर सके। अब ये कहने की जरूरत नहीं है कि न्यूक्लियर वेपन कितना खतरनाक होता है और अगर उसका इस्तेमाल किया जाए तो उससे कितना नुकसान होता है। तो मोर और लेस हर देश एक पॉलिसी बना के रखे हैं जिसके तहत वो ये बताए हैं कि किन किन सिचुएशन में वो देश न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल कर सकता है। तो मोर और लेस सभी देश की जो पॉलिसी है वो वही कहता है कि अगर उस देश के ऊपर अटैक होता है तो वो देश न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल अपने डिफेंस में करेगा। कोई भी देश कभी ये नहीं कहता है कि वो न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल अटैक में करेगा। वैसे ही कुछ Russia का भी nuclear doctrine कहता है कि इनके जो वेपन्स है वो डिफेंसिव इन नेचर में रहने वाले, यानी कि इसका जो इस्तेमाल होने वाला है वो डिफेंसिव इन नेचर में होने वाला है। हालांकि रियल वॉर में ये कह पाना मुश्किल होता है कि कौन सा हथियार का इस्तेमाल आप डिफेंस में किए हैं या किस टाइम में आपने अटैक में किया है, क्योंकि अगर आप अभी आप देखेंगे Russia और Ukraine के वॉर को तो लगभग लगभग 30 से लेकर 35 देश डायरेक्टली खड़े हैं अपोजिट Russia के। कहने का मतलब है कि ऑलमोस्ट पूरा का पूरा यूरोपियन यूनियन Ukraine को सपोर्ट कर रहा है, साथ में यूएसए है, कनाडा है, यूके है। यूरोपियन यूनियन में टोटल 27 कंट्रीज आते हैं। और उसके बाद अगर आप देखेंगे अभी जिस तरीके से इसराइल और हमास का कॉन्फ्लिक्ट है तो मोर और लेस हम कह सकते हैं कि 50 से लेकर 60 देश डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी फॉर्म के एग्रेसिव बिहेवियर में इंडल्ज हैं, जिसके कारण क्या है कि वैसे देश जो न्यूट्रल रहना चाहते हैं वो चाह के भी न्यूट्रल नहीं रह पाएंगे अगर ये एग्रेशन कुछ लेवल के बाद बढ़ जाता है तो। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.